किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। इस वीडियो में हम KDS 726 soybean की खेती के बारे में बात करेंगे। यह वैरायटी महाराष्ट्र में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और मध्य प्रदेश में भी बहुत से किसान इसे लगाना चाहते हैं। इस वीडियो में आगे हम बात करेंगे कि KDS 726 soybean की बुवाई का सही तरीका कौन सा है, किस प्रकार से सोयाबीन की बुवाई करना चाहिए। किसान भाइयों, यह वैरायटी अन्य सोयाबीन की वैरायटियों से थोड़ी अलग है, इस कारण इसकी जब आप बुवाई करते हैं तो कुछ बातें आपको ध्यान में रखना चाहिए, साथ ही कुछ बुवाई का तरीका आपको बदलना होगा, तभी आप KDS 726 soybean से अधिक उपज उत्पादन ले पाएंगे। इस वीडियो में मैं आपको KDS 726 soybean की बुवाई करने के तरीके के बारे में बताने वाला हूं। इस वीडियो में आप आखिर तक बने रहिए। पसंद आने पर वीडियो को लाइक कर दीजिए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आगे भी आपको हमारी हर एक नई वीडियो की जानकारी मिलती रहे। किसान भाइयों, अगर आप भी KDS 726 soybean का बीज खरीदना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं और KDS 726 soybean का बीज मंगवा सकते हैं। इसके अलावा सोयाबीन की बुवाई के तरीके की बात करें तो आमतौर पर जो भी सोयाबीन की वैरायटी आती है उनकी अधिकतर किसान भाई बुवाई सीड ड्रिल की सहायता से करते हैं और लाइन से लाइन की दूरी 16 इंच के आसपास रखते हैं और बीज दर 40 से 45 किलोग्राम प्रति एकड़ तक रखते हैं। लेकिन KDS 726 soybean थोड़ा अलग है, इसकी हाइट अन्य वैरायटियों की तुलना में ज़्यादा बड़ी होती है। साथ ही यह वैरायटी 115 से 120 दिन तक का समय ले सकती है पूरी तरह से पकने के लिए। अधिकतर क्षेत्रों में जहां बारिश 90 दिन के आसपास ही होती है, उन क्षेत्रों में अगर आप इस वैरायटी को लगा रहे हैं तो अंत में आपको सिंचाई करनी पड़ सकती है या मानसून आने से पहले ही आप इसकी बुवाई कर दें, ताकि जब मानसून आए अन्य सोयाबीन की किस्मों के साथ यह वैरायटी मैच खा जाए और हार्वेस्टिंग साथ में हो सके। सबसे पहले हम बात करते हैं कि KDS 726 soybean की बुवाई हमें किस प्रकार से करना चाहिए। अगर आप सीड ड्रिल से KDS 726 soybean की बुवाई कर रहे हैं तो प्रति बीघा जो बीज दर है वो 10 से 12 किलोग्राम ही आपको डालना चाहिए और लाइन से लाइन की दूरी आप 18 इंच के आसपास रखें। और अगर आप KDS 726 soybean को लगा रहे हैं तो इसके लगाने के सही तरीके की बात करें तो आप इसकी बुवाई हाथ से चुपाई विधि द्वारा कर सकते हैं। आप कल्टीवेटर से खेत में क्यारियाँ डाल सकते हैं, यानी कि लाइन से लाइन की दूरी आपको 18 इंच के आसपास रखना है और हाथ से एक एक बीजों की चुपाई के माध्यम से आप बुवाई कर सकते हैं। बीज से बीज की दूरी 4 से छः इंच के आसपास आपको रखना चाहिए। बहुत से किसान भाई बेड पर खेती करते हैं तो बेड के दोनों साइड भी इसके बीजों को लगा कर भी आप इसकी बुवाई कर सकते हैं।
हम KDS 726 soybean की बुवाई आप जो वीडियो में देख पा रहे हैं हाथ से चुपाई विधि द्वारा कर रहे हैं। हम सूखे खेत में ही बुवाई कर रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि यह वैरायटी पकने में काफ़ी ज़्यादा समय लेती है, इस कारण हमारे क्षेत्र में अभी भी बारिश नहीं हुई है। इस कारण हम सूखे खेत में हाथ से चुपाई विधि द्वारा KDS 726 soybean को लगा रहे हैं। उसके बाद स्प्रिंकलर से हम इसमें सिंचाई करेंगे, जिससे हमारा सोयाबीन का अंकुरण भी हो जाएगा। इस प्रकार से भी आप सोयाबीन की बुवाई कर सकते हैं ताकि समय से आपकी फसल हार्वेस्ट हो सके। इसके अलावा आप जब भी KDS 726 soybean की बुवाई करें तो इसके बीजों का अंकुरण ज़रूर जांच लें। अंकुरण जांचने के लिए आप किसी टाट की बोरी के सहारे इसका आसानी से अंकुरण परीक्षण कर सकते हैं। बीजों को हल्की नमी में भिगोकर दो से तीन दिन के बाद आप इसके अंकुरण का आसानी से परीक्षण कर सकते हैं। अंकुरण बेस्ट होने पर ही आप इसके बीजों की बुवाई करें। इस प्रकार से आप KDS 726 soybean की खेती करें, जिससे आपको अधिक उपज उत्पादन मिलेगा और आप KDS 726 soybean की खेती से ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार ले पाएंगे। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।